Hello everyone, welcome back to Select IAS. Select IAS की UP Special Series में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की क्लास में हम कवर करेंगे उत्तर प्रदेश का इतिहास। उत्तर प्रदेश के इतिहास को हम तीन भाग में बांटकर पढ़ेंगे। सबसे पहले हम उत्तर प्रदेश के इतिहास के पॉइंट ऑफ व्यू से Ancient History को कवर करेंगे, then हम मिडिवल हिस्ट्री और then modern history को कवर करेंगे। तो आज की क्लास में हम उत्तर प्रदेश में, आ, प्राचीन काल के इतिहास को कवर करने वाले हैं। आपको क्लास को पूरा देखना है। ये सीरीज़ उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम के लिए उपयोगी साबित होगी, तो आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हों, यूपी स्पेशल के पोर्शन को आप यहाँ से कवर कर सकते हैं। और आपको बता दें कि इस सीरीज़ को हम घटना चक्र उत्तर प्रदेश तथ्यसार के माध्यम से कवर कर रहे हैं। ये 2023 के लिए लेटेस्ट मैगजीन है। चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए, आज का हमारा सब्जेक्ट है उत्तर प्रदेश का इतिहास। प्राचीन काल में गंगा के मैदान में स्थित उत्तर प्रदेश का क्षेत्र मध्य देश कहलाता था। तो आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश कहाँ पर स्थित है, गंगा के मैदान में। और इसको प्राचीन काल में क्या कहा जाता था, मध्य देश। मध्य देश में कुरु, पांचाल, काशी, कौशल, सूरसेन, चेदी, वत्स तथा मल्ल महाजनपद स्थापित थे। और आप देख सकते हैं कि मध्य देश जो कि आधुनिक उत्तर प्रदेश है, यहाँ पर ये विभिन्न प्रकार के राज्य हैं जैसे कि कुरु, पांचाल, काशी, वत्स, मल्ल, ये सभी महाजनपद यहाँ पर स्थापित थे। उत्तर वैदिक संस्कृति का मुख्य केंद्र मध्य देश था। उत्तर पश्चिम से आने वाले आक्रमणकर्ताओं के रास्ते में पड़ने के कारण तथा दिल्ली और पटना के बीच के उपजाऊ मैदान का हिस्सा होने के कारण उत्तर प्रदेश के इतिहास का उत्तर भारत के इतिहास से अभिन्न संबंध रहा है। तो यहाँ पर आपने एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देखा उत्तर प्रदेश के प्राचीन काल के इतिहास के बारे में। अभी हम टू द पॉइंट डिस्कस करेंगे प्राचीन काल को। देखिए, प्राचीन काल से रिलेटेड यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिन्हें आपको ध्यान से समझना है। उत्तर प्रदेश में ताम्रपाषाणिक संस्कृति के साक्ष्य मेरठ और सहारनपुर से प्राप्त हुए हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश में ताम्रपाषाणिक संस्कृति के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, तो आपको याद रखना है ये मेरठ और सहारनपुर से मिले हैं। उत्तर प्रदेश में ताम्र कांस्य संस्कृति के साक्ष्य आलमगीरपुर, मेरठ, हिंडन नदी, बड़ागांव और हुलास दोनों सहारनपुर में हैं, इन्हीं से प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में उत्तर वैदिक संस्कृति के उत्तरी काले चमकीले पात्र अवशेष के रूप में पाए गए हैं। उत्तर प्रदेश में पुरापाषाण कालीन सभ्यता के साक्ष्य सोनभद्र, मिर्जापुर तथा प्रयागराज की बेलन घाटी, सोनभद्र के सिंगरौली घाटी तथा चंदौली के चकिया नामक पुरा स्थलों से प्राप्त हुए हैं। तो इन साक्ष्यों को आपको याद रखना है, कौन सा साक्ष्य कहाँ से मिला है।
बेलन नदी घाटी के पुरास्थलों की खोज एवं खुदाई इलाहाबाद विश्वविद्यालय के प्रोफेसर जी आर शर्मा के निर्देशन में कराई गई। बेलन घाटी के लोहोदानाला नामक पुरास्थल से पाषाण उपकरणों के साथ साथ एक अस्थि निर्मित मातृ देवी की प्रतिमा भी प्राप्त हुई है। तो मातृ देवी की प्रतिमा कहाँ से मिली है? लोहोदानाला से, जो कि बेलन घाटी में है। पुरापाषाणकालीन सभ्यता के प्राय सभी उपकरण क्वार्टजाइट पत्थरों से निर्मित हैं। इन साक्ष्यों के, इन स्थलों के साक्ष्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि इन्हें आग, कृषि कार्य, गृह निर्माण आदि का ज्ञान नहीं था, जबकि कुछ मात्रा में पशुपालन से परिचित होने के साक्ष्य मिलते हैं। तो आप देख सकते हैं इस काल का जो मानव था वह आग, कृषि कार्य और गृह निर्माण के कार्य का उन्हें ज्ञान नहीं था, जबकि उन्हें थोड़ी मात्रा में पशुपालन से पशुपालन का ज्ञान था। इसके अलावा मध्य पाषाण कालीन मानव अस्थि पंजर के कुछ अवशेष प्रतापगढ़ के सराय नहर, सॉरी, सराय नाहर राय तथा मदहा नामक स्थानों से प्राप्त हुए हैं। सराय नाहर राय से चौदह समाधान मिले हैं, जिनमें मृतक का सिर पश्चिम दिशा की ओर है। सराय नाहर से आठ गर्त चूल्हे भी प्राप्त हुए हैं। प्रयागराज की मेजा तहसील के चौपानी मांडो पुरास्थल से झोपड़ियों एवं मिट्टी के बर्तनों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के महदहा पुरास्थल से अन्य उपकरणों के साथ साथ सिल, लोढ़े, गर्त चूल्हे, समाधान, अस्थि एवं आवास के साक्ष्य भी मिले हैं। दमदमा प्रतापगढ़ जिले पुरास्थल से हड्डी एवं सींग के उपकरण व आभूषण, गर्त चूल्हे तथा इकतालीस समाधान भी मिले हैं। इसके अलावा नवीनतम खोजों के आधार पर भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में स्थित लहुरा देव है। तो आपको इन स्थलों के नाम को ध्यान रखना है। यहाँ से 9000 ईस्वी पूर्ण से 8000 ईस्वी पूर्ण के मध्य के चावल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। उल्लेखनीय है कि इस नवीनतम खोज के पूर्व भारतीय उपमहाद्वीप का प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल मेहरगढ़ पाकिस्तान के पाकिस्तान के बलूचिस्तान में स्थित यहाँ से 7000 ईस्वी पूर्ण के गेहूं के साक्ष्य मिले हैं, जबकि प्राचीनतम चावल के साक्ष्य वाला स्थल कोल्डी हवा प्रयागराज जिले में बेलन नदी के तट पर स्थित यहाँ से पैंसठ सौ ईस्वी पूर्ण के चावल की भूसी के साक्ष्य मिले हैं, ऐसा माना जाता था। इसके अलावा मिर्जापुर, सोनभद्र, प्रयागराज एवं प्रतापगढ़ से उत्खनन में नवपाषाण काल के औजार एवं हथियार मिले हैं। तो आपको याद रखना है नवपाषाण काल के औजार एवं हथियार कहाँ से मिले हैं, तो ये मिले हैं आपके मिर्जापुर, सोनभद्र, प्रयागराज एवं प्रतापगढ़ से।
आलमगीरपुर से हड़प्पा कालीन वस्तुएँ प्राप्त हुई हैं। यह हड़प्पा सभ्यता के पूर्वी विस्तार को प्रकट करता है। यहाँ से कपास उपजाने के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हड़प्पा कालीन वस्तुएँ कहाँ से मिली हैं, आलमगीरपुर से। तो इन्हें आपको याद रखना है। सोलह महाजनपदों में से आठ महाजनपद मध्य देश आधुनिक उत्तर प्रदेश में स्थित थे, जिनके नाम थे कुरु, पांचाल, काशी, कौशल, सूरसेन, चेदी, वत्स और मल। कौशल महाजनपद अवध क्षेत्र में स्थापित था, जिसमें उत्तरी कौशल की राजधानी साकेत अयोध्या और दक्षिणी कौशल की राजधानी श्रावस्ती थी। शतपथ ब्राह्मण में कौशल का उल्लेख हुआ है। कुरु महाजनपद मेरठ से दिल्ली तक विस्तृत था, जिसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ तथा हस्तिनापुर थी। तो इन्हें आपको याद रखना है किसकी राजधानी क्या थी, कौन कहाँ पर स्थित था, इन सभी चीज़ों को यहाँ पर आपको याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के ऐतिहासिक स्थल, आप इस मैप के थ्रू भी समझ सकते हैं। ये आपका यहाँ पर सहारनपुर है। देखिए आपकी स्क्रीन पर एक मैप है, तो इस मैप के थ्रू भी आप चीज़ों को समझ सकते हैं। ये यहाँ पर आपका मेरठ है, तो मेरठ से आप सभी परिचित होंगे। सूरसेन महाजनपद की राजधानी यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये मथुरा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो इस प्रकार से ये मैप है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा, देखिए उत्तर प्रदेश के ऐतिहासिक व्यक्ति एवं उनसे रिलेटेड जिले भी यहाँ पर दिए गए हैं। जियाउद्दीन बरनी आपके ये बुलंदशहर से थे, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये मैप दिया गया था, इसे आप पॉज करके देख सकते हैं। और चलिए डिस्कस करते हैं आगे। देखिए पांचाल महाजनपद बरेली, बदायूं और फर्रुखाबाद क्षेत्र में स्थित था। पांचाल महाजनपद के उत्तरी भाग की राजधानी अहिछत्र एवं दक्षिण भाग की राजधानी काम्पिल्य थी। वर्तमान मथुरा के सीमावर्ती क्षेत्र में स्थित सूरसेन महाजनपद की राजधानी मथुरा थी। वत्स महाजनपद की राजधानी कोशम थी। आपको इन राजधानियों को अच्छे से याद कर लेना है। दूसरी तीसरी शताब्दी में कौशाम्बी मगधों की राजधानी थी। इस काल में कौशाम्बी ने राजनीतिक एवं आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त किया। इसे आग नगरीय स्थल भी कहा जाता है। कौशाम्बी थेर पंथ का प्रमुख केंद्र भी था। इस नगर को हूण नेता तोरमान ने काफी क्षति पहुंचाई थी। मल्ल महाजनपद की राजधानी कुशीनगर तथा पावा थी। कुशीनगर की विस्तृत जानकारी दिव्य अवदान, दीर्घ निकाय, कनिष्क के सिक्कों तथा फाह्यान एवं हेनसांग की यात्रा के विवरणों से मिलता है। कुशीनगर पर हूणों के आक्रमण के भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। कुशीनगर में चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्ण में 80 वर्ष की अवस्था में गौतम बुद्ध को महानिर्वाण की प्राप्ति हुई थी। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाता है।
इसके अलावा कालसी, जो कि वर्तमान उत्तराखंड में है, कालसी से अशोक का चौदहवां शिलालेख प्राप्त हुआ है। यहाँ से संस्कृत पदों से उत्कीर्ण ईंटों की एक वेदी मिली है, जो तृतीय शताब्दी ईस्वी के शासक सीलवर्मन के अश्वमेघ यज्ञ स्थल का साक्ष्य है। गौतम बुद्ध का अधिकांश संन्यासी जीवन उत्तर प्रदेश में ही व्यतीत हुआ था। इसी कारण उत्तर प्रदेश को बौद्ध धर्म का पालना भी कहा जाता है। बुद्ध का जन्म, ज्ञान प्राप्ति और महापरिनिर्वाण तीनों वैशाख पूर्णिमा को ही हुए, इसीलिए बौद्ध धर्म में वैशाख पूर्णिमा को महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। गौतम बुद्ध ने सर्वाधिक काल कौशल राज्य में व्यतीत किया था। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय तथा जैन ग्रंथ भगवती सूत्र से सोलह महाजनपदों का साक्ष्य प्राप्त होता है। चेदी महाजनपद की राजधानी सुक्तिमती या सोत्थीवती थी। अयोध्या अभिलेख पुष्यमित्र के अयोध्या के राज्यपाल धनदेव का है। इससे पता चलता है कि पुष्यमित्र ने दो अश्वमेघ यज्ञ किए थे। इसके बाद उत्तर वैदिक युग से संबंधित स्थल अंतर अंतरजी खेड़ा, जो कि एटा जिले में स्थित है, से गौरिक मृदभांड तथा कृष्ण लोहित मृदभांड परंपरा चित्रित धूसर पात्र परंपरा, इसके अलावा उत्तरी उत्तरी काली चमकीली पात्र परंपरा की संस्कृतियों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। अंतरजी खेड़ा से 1000 ईस्वी पूर्व के लोह प्रयोग, धान की खेती, वृत्ताकार अग्निकुंड एवं गोरिक तथा कृष्ण लोहित मृदभांड के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। अंतरजी खेड़ा से शुंगों, कुषाणों तथा गुप्त शासकों से संबंधित अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। अयोध्या का प्राचीन नाम अयाजस्य था। बौद्ध परंपरा के अनुसार अशोक ने एक स्तूप का निर्माण अयोध्या में कराया था। जैन ग्रंथों के अनुसार आदिनाथ सहित पांच तीर्थकारों की जन्मभूमि अयोध्या थी। अहिछत्र से मित्र उपाधि वाले राजाओं के सिक्के भी प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा अहिछत्र के शासक अच्युत को गुप्त नरेश समुद्रगुप्त ने पराजित भी किया था। अहिछत्र से गुप्तकालीन यमुना की एक मूर्ति भी प्राप्त हुई थी। प्राचीन काल में कन्नौज कान्यकुब्ज के नाम से प्रसिद्ध था, जहां से पहली बस्ती के साक्ष्य उत्तरी काले पोलिसदार मृदभांड काल से कुषाण युग तक के प्राप्त हुए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। पुष्यभूति शासक हर्षवर्धन के काल में कन्नौज नगर महोदय श्री अथवा महोदय नगर भी कहलाता था। विष्णु धर्मोत्तर पुराण में कन्नौज को महोदय बताया गया है। कन्नौज पर आधिपत्य के लिए गुज्जर, प्रतिहारों, पालों एवं राष्ट्रकूटों के मध्य दीर्घकालीन त्रिकोणीय संघर्ष भी हुआ था। तो आपने इस त्रिकोणीय संघर्ष के बारे में जरूर सुना होगा। सर्वाधिक समय तक कन्नौज पर गुज्जर प्रतिहारों ने शासन किया था। 1018 ईस्वी में महमूद गजनबी ने कन्नौज पर आक्रमण किया था। बौद्ध काल में कपिलवस्तु सिद्धार्थनगर जिले के पिपरहवा से साम्य। तो बौद्ध काल में कपिलवस्तु शाक्य गणराज्य की राजधानी थी। कपिल ऋषि के वास से इस स्थल का नाम कपिलवस्तु पड़ा था। यह श्रावस्ती वाराणसी मार्ग तथा वैशाली पुरुषपुर मार्ग का केंद्र स्थल था। काम्पिल्य प्राचीन काल में शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र रहा था।
इसके अलावा अहरोरा मिर्जापुर से अशोक का लघु शिलालेख तथा सारनाथ एवं कौशाम्बी से लघु स्तंभ लेख मिला है। अशोक की राजकीय घोषणाएं जिन स्तंभों पर उत्कीर्ण हैं उन्हें लघु स्तंभ लेख कहा जाता है। सांची एवं सारनाथ के लघु स्तंभ लेख में अशोक अपने महामात्रों को संघ भेद रोकने का आदेश देता है। प्रयाग स्तंभ पर अशोक की रानी करुवाकी द्वारा दान दिए जाने का उल्लेख है। इसे रानी का अभिलेख भी कहा गया है। सोहगौरा ताम्रलेख, मौर्य काल का यह ताम्रलेख उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जनपद से मिला है। इस ताम्रलेख से यह पता चलता है कि मौर्य काल में अकाल की स्थिति में जनता को अनाज का वितरण किया जाता था। तो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हमने प्राचीन काल से रिलेटेड काफ़ी सारे फैक्ट्स को डिस्कस किया है। आपको इन फैक्ट्स को एज इट इज़ याद कर लेना है क्योंकि क्वेश्चंस यहाँ से डायरेक्टली पूछे जाते हैं। लेकिन अभी हमारा प्राचीन काल का इतिहास बाकी है, तो अभी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हमें डिस्कस करनी है। आपको क्लास को डेली बेसिस पर देखना है, ये सीरीज़ आपकी कंटिन्यू रहेगी। यूपी स्पेशल का पोर्शन आपका यहाँ से कवर हो जाएगा, तो इसीलिए आपको क्लासेस को अच्छे से देखना है। साथ में आप अपने शॉर्ट नोट्स भी बना सकते हैं। तो दोस्तों, आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much friends, keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.